नमस्कार दोस्तों आज हम आपके सामने एक बार फिर उपलक्ष हो हैं बेबी जोई IVF की तरफ से जैसे कि आप जानते हैं हमारी एक वीडियो की सीरीज चल रही है जिस पे हम IVF में अधोनिक तक्नीकों के बारे में डिसकस कर रहे हैं पिशले वीडियो में हमने एक सी और ब्लास्टोसिस ट्रांसफर के बारे में बात किया इस वीडियो में हम टी सा और एम्ब्रियो फ्रीजिंग के बारे में आपके साथ सांजा करेंगे कुछ इंफर्मेशन को तो दोस्तों सबसे पहले टीसा क्या होता है दोस्तों जैसे कि हमने एक्स्प्लीन किया कि IVF में पुरुष के शुकराणू और महिला के अंडे बहुत जुरूरी होते हैं इनको लैब के बाहर लेकर आपस में मिलाया जाता है और भुरूण बनाया जाता है लेकिन अगर पुरुष में शुकराणू नहीं है तो पुरुष के टेस्टिकुलर टिशू में से शुकराणू निकाले जाते हैं इस प्रोसेस को कहते हैं टीसा ये उन केसेज में कारगर है जहां आदमी में शुकराणू नॉर्मल रूप से बिलकुल नहीं पाये जाते या निकलते तो इन केसेज में टीसा का इस्तमाल करके हम टेस्टिकलर टिशू से शुकराणू को निकालते हैं और उसको फिर अंडों के साथ मिलाकर हम भुरून को बनाते हैं और इस भुरून को फिर हम बच्चेदानी में डालते हैं इससे IVF में सक्सेस रेट काफियत तक बढ़ाया जा सकता है उन पुरुशों में जहां आम तोर पर शुकराणू नहीं पाये जाते अब हम अपनी दूसरी टेकनीक के बारे में बात करेंगे यानि की एंब्रियो फ्रीजिंग यानि की भुरून को फ्रीज कर दें तो दोस्तों जैसे की मैंने बताया जब बॉडी के बाहर अंडे और शुकराणू को मिलाया जाता है तो उससे कहीं सारे भुरून बनते हैं एक टाइम पे इसमें से दो एक भुरून ही बॉडी में या बच्चे दानी में डाले जाते हैं बाकी भुरून बाकी बचे रह जाते हैं इन भुरूनों को हम फ्रीज कर देते हैं इस अपईक्षा में कि अगर जो दो भुरून हमने डाले हैं उनसे प्रेग्नेंसी या आपस से आपको एक और या दो और अटेंट्स दे सकते हैं तो दोस्तों ये दोनों ही जो तकनीके हैं बहुत आधोनिक तम हैं और IVF में सक्सेस रेट को काफी हर्थ तक बढ़ा सकती हैं यानि कि पहला टीसा और दूसरा इंब्रियू फ्रीजिंग दोस्तों यदि आप और IVF क तकनीकों के बारे में कुछ पता करना चाहें हमारे को free में संपर्क करना चाहें और अपने fertility score के बारे में जानना चाहें यहां हमारे special discounted packages के बारे में जानना चाहें, तो नीचे दिये गए नंबर पर आप हमको संपर्ख कर सकते हैं दोस्तों, Baby Joy IVF एक विश्वस्तरी IVF Center है, हमारे यहां विश्म में कई कंट्रीज से लोग आते हैं, दंपत्ती आते हैं, और सफलता पूर्वग अपना इलाज करके वापस जाते हैं हम आशा करते हैं, कि Baby Joy आपके भी जीवन में सुख लाए और आपके परिवार को जल्दी पूरा कर सके, धन्यवाद